हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अगेन Vivek Mishra Trading में। इस मिस्टर हम लोग जिस कंपनी को डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में NCC लिमिटेड है। तो अभी इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट आ गए हैं और शेयर जो है वो sixty three rupees sixty five पैसे के अराउंड trade करता हुआ हमको देखने को मिल जाता है। तो कैसे आए रिजल्ट, कितना बनाया है तीन महीने में कंपनी ने, वो सारा हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, कितना अर्न किया है, इसके फंडामेंटल्स भी चेक करेंगे और इसके चार्ट पे भी बात करेंगे कि आने वाले टाइम के लिए हम लोगों को थ्री मंथ में कौन से टारगेट मिल सकते हैं, सिक्स मंथ में कौन से टारगेट मिल सकते हैं और आगे आने वाले long term के हिसाब से कैसी कंपनी है। तो सारी चीज़ों को विस्तार से डिस्कस करेंगे। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं NEWS और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दो चैनल हैं, एक sharemarket से रिलेटेड, एक क्रिप्टो का, तो जाइए ज्वाइन करिए, बहुत सारी इंफॉर्मेशन पोस्ट होती रहती है। अभी हाल फिलहाल में दोस्तों बहुत सारी कंपनियों के डिविडेंड अनाउंसमेंट हुए हैं, तो मैंने वहाँ पे पोस्ट कर रखे हैं, आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। आप हमको सपोर्ट भी दिखा सकते हैं यहाँ पे ज्वाइन करके या टेलीग्राम पे भी मेंबरशिप लेके। तो दोस्तों ज्वाइन करने के साथ ही आप हम लोगों का बेनिफिट तो करेंगे, पर आप लोगों का भी बेनिफिट है। ज्वाइन करने के साथ ही आप आपको जो डाउट है किसी भी शेयर से रिलेटेड, वो वीडियो के कमेंट बॉक्स में या टेलीग्राम पे ज्वाइन करके डायरेक्ट ऑनर जो हैं ग्रुप के उससे बात कर सकते हैं और वहाँ पे भी अपने रिप्लाई ले सकते हैं। किसी भी शेयर में आपको दिक्कत आ रही है तो पूछ सकते हैं, या किसी में आपने निवेश कर रखा है तो उसके बारे में क्या आपको, मतलब हमेशा ऐसा होता है कि हम लोग किसी दूसरे का भी पर्सपेक्टिव जानते हैं तो थोड़ा हेल्प होता है अपनी पोर्टफोलियो को ठीक करने को। अगर आपको सही लगता है तो आप, आप वो भी अपने डाउट्स पूछ सकते हैं वहाँ पे। चलिए फटाफट हम लोग NCC पे बात करेंगे। तो काफ़ी अच्छी कंपनी रही है दोस्तों, बजट विनिंग कंपनी भी थी ये 2021 में, पर कुछ इतना खास कर नहीं पाई क्योंकि कोविड की वजह से, तो उसकी वजह से इतना कुछ ग्रोथ भी नहीं मिला, पर ओवरऑल ग्रोथ तो होनी ही थी। मतलब इसके शेयर प्राइस में <laughs> नहीं इतना ग्रोथ दिखा, पर हम लोगों को मार्केट कैपिटल इसकी ग्रोथ हुई। मतलब कंपनी की जो इन्वेस्टमेंट है वो जाहिर सी बात है प्रीवियसली से पहले से इंक्रीज है। आज इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट आए हैं तो उस पर भी बात होगी। इंजीनियरिंग एंड कंस्ट्रक्शन फील्ड में आ जाता है इसका अर्निंग पर शेयर जो हो रहा है अभी वो 7.9 रुपीस का हो रहा है, तो अच्छा खासा है। मार्केट कैपिटल इसकी 39.913 बिलियन की आ जाती है। डिविडेंड यील्ड जो चल रहा है वो 3.14 का है, तो बेसिक सा डिविडेंड यील्ड है। Price earning ratio sector wise six जगह है, क्योंकि एट का दिख रहा है तो सही जगह पे, क्योंकि इसके सेक्टर के जितनी और कंपनियां हैं वो थोड़ी हाई भी दिखती हैं। चार्ट पे आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, अगर हम लोग वन ईयरली वाइज देखें तो काफ़ी एक तरीके से अप डाउन अप डाउन बहुत ज़्यादा होता रहता है, और अप डाउन होते होते ये डाउन ही आया है शेयर, ठीक है। मतलब आप ऊपर के लेवल से देखेंगे तो अगर हम लोग इन डॉट को ऐसे कनेक्ट करें तो एक तरीके से डाउन परफॉर्म हुआ है, पर यहाँ से कुछ लेवल से एडजस्ट होने के बाद ये जो मूवमेंट है ये अच्छी दिखती है। तो स्विंग trading के लिए शेयर काफ़ी अच्छा हो जाता है, मतलब डीप और हाई पे सेल करना उस हिसाब से समझते हैं, इसको थोड़ा डीपली समझते हैं और मैं इसके बारे में आपको आगे भी अपडेट करता हूं कि क्या-क्या इसमें चीज़ें नहीं आई हैं। जैसे कंपनी के बाद में देखिए दोस्तों, engineering and construction related services है, ऑपरेट करता है अपने India में और बाहर भी India के सेगमेंट जो है वहाँ पे। बिल्डिंग पे काम होता है, हाउसिंग का है, वाटर एंड एनवायरनमेंट पे है, इरिगेशन, इलेक्ट्रिकल पे, रोड्स पे, मेटल, पावर, रेलवे, माइनिंग, मतलब बहुत सारी चीज़ें आ जाती है। कंपनी जो फाउंड की गई थी वो 1978 में, तो काफ़ी अच्छी खासी पुरानी कंपनी है। हैदराबाद में इसका हेडक्वार्टर आ जाता है। अब डायरेक्ट इसके अगर फाइनेंसेस पे बात करें दोस्तों तो मैं थोड़े कुछ आपको पॉइंट गिनाना चाहूँगा जो कि काफ़ी अच्छे दिखते हैं। जैसे इसकी बुक वैल्यू से अभी आपको ठीक जगह पे खरीदने के लिए मिल जाता है। कंपनी की फेस वैल्यू 2 है, प्रमोटर्स की होल्डिंग बस 22% है, तो बहुत बड़ी नहीं है पर ठीक ठाक दिखती है। अभी हम लोग बाकियों की भी चेक कर लेंगे, मतलब फॉरेन के लोग कितना होल्ड कर रहे हैं और अपने डोमेस्टिक लोग। रिटर्न ऑन एसेट की बात करें तो 2.24 है। ऑल टाइम हाई देखा जाए तो 237 तक भी शेयर गया, तो बड़ा नंबर दिखता है। इस बार के रिजल्ट वीक दिखते हैं तो उस पर ही डिस्कस होगा। अभी हम लोगों का डायरेक्ट क्वार्टरली रिजल्ट डिस्कस करते हैं। एक बार मैं अगर आपको इसको प्रो कॉन्स दिखाऊं, मतलब अच्छाइयाँ और खामियां, तो आपको देखने को मिलेगा कि इसके डेप्ट रिड्यूस हुए हैं, पर वहीं पे दिखता है कि इसके जो बोरोइंग्स है अभी भी बड़े नंबर पे है। इसके डेप्टर डेज पहले से बेटर हुए हैं। रिजल्ट आने की जो उम्मीद है अगले क्वार्टर टू की वो अच्छी बताई जा रही है। इसका स्टॉक का जो डिविडेंड यील्ड है वो भी ठीक ठाक परसेंटेज में दिखता है, बुक वैल्यू से आपको सही जगह पे दिखता है। कॉन्स पे वही बात है जो प्रमोटर्स की होल्डिंग मैंने आपको बताया कि कम परसेंटेज दिखते हैं। सेल ग्रोथ इसकी पाँच साल की कम हुई है, जाहिर सी बात है सभी कंपनियों को इफेक्ट हुआ है कोविड की वजह से दो साल का, और क्योंकि ये कंपनियां इसलिए ज़्यादा इफेक्ट हुई हैं क्योंकि इंजीनियरिंग कंस्ट्रक्शन का काम था, तो जब लॉकडाउन था तो इन सब चीज़ों में इनकी जो सेल थी वो इतनी अच्छी नहीं हो पाई, पर क्योंकि मटेरियल और चीज़ें महंगी थी फिर भी इन्होंने कमाई किया है। जैसे आप दोस्तों इसका डाटा देखेंगे, क्योंकि अगर हम लोग यहाँ से कोविड स्टार्ट हो गया था, ठीक है, लॉकडाउन मतलब शुरू हो गए थे, और अभी हम लोग अगर इसको काउंट कर लें तो हम लोग मार्च तक डाटा तक देख सकते हैं कि यहाँ पे हमको पूरा इफेक्टिव मंथ थे ये सभी, ठीक है। फिर भी यहाँ पे देखा जाए तो स्टार्टिंग में दिक्कत हुई थी जहाँ पे 16 करोड़ का प्रॉफिट था, उसके बाद देखा जाए तो ठीक ठाक कंपनी ने नेट प्रॉफिट बनाया ही बनाया है। ऊपर ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी इसको कोविड का कुछ इतना इफेक्ट नहीं दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि नॉर्मली भी इसका इतना ही प्रॉफिट होता था और कोविड के टाइम पे भी ठीक ठाक प्रॉफिट किया कंपनी ने, तो उस हिसाब से इसका ग्रोथ रहा, तो इसको ज़्यादा इफेक्ट नहीं हुआ। बट क्योंकि ओवरऑल चीज़ों पे इफेक्ट था तो मार्केट पे इफेक्ट था, तो इस शेयर पे चार्ट में वो इफेक्ट देखने को मिला। कंपनी को फाइनेंशियली कोई इतनी दिक्कत नहीं हुई, ग्रोथ ही हुई है यहाँ पे।
जैसे आप इसका देखेंगे तीन करोड़ से हम स्टार्ट करते हैं 2014 से, तो देखा जाए एक बार 2017 में भी 32 करोड़ बढ़ा था, पर उसके बाद देखिए तो अच्छा खासा नंबर, बहुत बड़े बड़े नंबर यहाँ पे हमको देखने को मिलते हैं। और ये करोड़ में फिगर है, 562 करोड़ अभी भी चल रहा है, तो अच्छी खासी जगह कंपनी परफॉर्म फाइनेंशियली स्टेबल और अच्छी दिखती है। अब इसके अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न पे बात करें तो जून का डाटा, जुलाई का डाटा यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है कि लेटेस्ट अपडेट है। तो प्रमोटर्स प्रमोटर्स की होल्डिंग 21.99% है, मतलब थोड़ी सी इंक्रीज किया है प्रमोटर्स ने, और हमको देखने को मिल रहा है कि पहले से थोड़ा बढ़ा ही है। और फॉरेन की इन्वेस्टमेंट इसमें 9.66 की है, उसके बाद 11.17 अपने डोमेस्टिक इन्वेस्टर। पब्लिक के पास इसकी होल्डिंग जो है वो 57 है, तो बड़ा परसेंटेज अभी भी पब्लिक के पास है, जो कि जितना ज़्यादा promoters F I D I में डिवाइड होगा उतना बेटर रहेगा पब्लिक की हाथों से। पब्लिक के हाथों में होने पे दोस्तों यही होता है जो अभी आपको मैंने चार्ट पे बताया कि स्विंग ट्रेडिंग वाले जो चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि पब्लिक कुछ लोग बाई कर रहे होते हैं किसी भी लेवल पे, कुछ लोग किसी लेवल पे सेल कर रहे होते हैं, तो बहुत ज़्यादा इसमें क्योंकि छोटे छोटे trade होते हैं उस वजह से मूवमेंट हलचल बहुत ज़्यादा शेयर में रहती है, तो वो इसमें भी देखने को मिल जाती है। अभी कंपनी ने डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट किया है, तो 15 सितंबर को आपके अकाउंट में वो पैसे आ जाएंगे। दो रुपए का डिविडेंड है, एक्स डेट इसकी 11 है, मतलब आप अगर आज और कल में खरीदते हैं तो आप इसमें होल्ड करके चलते हैं तो डिविडेंड आपको मिलने वाला है दो रुपए का, ठीक है। तो अगर आपने इसकी सौ क्वांटिटी खरीदी तो उसको दो से मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, उतना डिविडेंड आपको मतलब दो सौ रुपये मिल जाने हैं। सिंपल मैथ है, डायरेक्ट अकाउंट में आता है डिविडेंड, तो ये चीज़ रहती है। आपको शेयर सेल करने की भी जरूरत नहीं रहती है अगर आपको डिविडेंड चाहिए। और अभी डिविडेंड लेने के चक्कर में आप अगर लॉस में आ गए शेयर में, मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि आपने इसको बाय किया था 59 पे, ये शेयर डिविडेंड देते समय आपको ये थोड़ा 56 रुपीज़ पे या 55 पे आ गया, तो आपको एग्जिट करने की जरूरत नहीं है, तब भी आपको डिविडेंड मिल जाएगा। और जब शेयर ऊपर वापस से 65 75 जाता है तो आप सेल करिए प्रॉफिट में, मतलब इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं रहती है कि अगर आपने डिविडेंड के चक्कर में भी बाई किया तब भी आप प्रॉफिट में चाहें तो एग्जिट कर सकते हैं, ठीक है। और अगर इसके अभी हम लोग चार्ट पे लेटेस्ट पे बात करें तो हमको देखने को मिलता है सपोर्ट 55 रुपीज़ पे, खरीदने का जोन 59 रुपीज़ पे, जो करंटली चार्ट पे नजर आता है वो 60 रुपीज़ से लेके 56 रुपीज़ के बीच में बन रहा है। इसमें टारगेट हमको 74 रुपीज़ का दिखता है, फिर 84 रुपीज़ का, फिर 97 तक के टारगेट दिखाई पड़ते हैं। तो इस हिसाब से इसमें अपडेट हो जाएगा फिलहाल के लिए। Thanks for watching video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।